अपने पसंदीदा एक्शन मुवीज के लिए सब्सक्राइब करें एक्शन हिट्स और बेल आइकन दबाना मत भूलें तर द सिर्णा मत भूलें पूलें गया होड़ ऑ्स लिए संदोन करें एकशन हान झाल करें जमकाल झाल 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 कुम झाल चोटे लगता है बहरा हो गया है मार खाके ही सुनेगा वाई इस बार भी तुभी पहले जाएगा गुरु ब्रह्मा गुरु देवो गुरु विष्णु महेश्वारा हर बार गुरु को ही शुरुवात करनी पड़ती है अबो इस लेडी को यहां किसने बिठाया भाई वो चुप कर वे अकल नहीं है क्या देखो मेडम मेरे बारे में कुछ जानना है तो मुझसे पूछो ना मैं बताऊंगा बिना मतलब इधर उधर मत जाओ आप मैं अब बिलकुल बदल गया हूं मैंने अभी आने वाले एलेक्शन के ल करना चाहता हूं मैं मैं इस बार को चलाता हूं दूसरे बार्स में कोई काईदा कानून नहीं है आप थोड़ी देर रुकिए आपको खोड़ी पता चल जाएगा इस लड़के को देखिए यह कुंटा इससे पूछ लिजी जो पूछना है प्रशान को जानते हो तुम इसको नहीं बहचानते देखिए मैडम औरत को यहाँ ज्यादा देर नहीं रुकना चाहिए जो पूछना था पूछ लियाना अब जाहिए ध्यान से देखो तेरी शकल को मैं भूलूँगी नहीं प्रशान्त कौन है और वो क्या करता था यह जानके रहूंगी अगर उसका और तेरा कोई संबंद निकला तो याद रखना तुम पागल हो क्या तुम्हें पता है तुमने क्या किया है दूसरे जूरिडिक्शन वाले कॉल कर रहे हैं मुझे उस बार में सीन क्रेट करने की क्या जरूरत थी एक बात बता दूसरे पुलिस्टेशन के अरिये में जाकर वहां इन्वेस्टिगेशन करने से पहले अपने पुलिस्टेशन में इंफॉर्म करने का कॉमन सेंस नहीं था बाड़ी एडिंडिफाई हुई क्या पहले वो करना था एक आधार कार्ट क्या मिल गया और सीधे बार में चली गई भाई साहाब बस कीजिए अगर आप इतना पिएंगे तो घर में जाया यहीं रुख जाना नहीं नहीं मुझे घर जाना है बीवी को बोल के नहीं आया हूँ नहीं पहुंचा तो गुस्सा हो जाएगी रात को घर से बाहर रहा है तो शीवल किल मी सैम इफ यू डों प्ले दिस केम विद मी आइम गॉन अ किल यह अफ चॉस यू आप दे लाइसेंस तो किल इंद्रा देख बेटा मैं सोने जा रहे हूं अपने ताओं को जादा मत पीने देना समझी इन्हें घर भी वापस जाना है ठीक है तुम जाके सो जाओ मैं यह गेम आराम से खेल के निकलूंगा सो कैसी चल रही है रिटाइड लाइफ नौट वरी इंट्रिस्टिंग जीरो एक्षिन तुम्हें क्या लगता है तुम बता तुमारी लाइट की तो शुरुवात हुई है ना सो चल में वेल मैं बहुत खुश थी पहला केस मिला फिर इस सूसाइट केस साम लिकिन मर्डा का पर उसने आत्मत्या क्योंकि वह समझ नहीं आ रहा मुझे है सूसाइड इस वरी पर्सनल थिंग पिटा फिर तो वह कायर हुआ ना कुछ बोल नहीं सकते है तो यह तेक देक्ट केस और रॉबिन विलियम्स फिनॉमिनल कमेडियन वह सब को हसाता था उसके पास सब कुछ था वैसे मैं ऐसे ही किसी को जानता हूं वह भी बहुत खुश दिखता था रात में बहुत अच्छे से बात की थी लेकन सुभा होते ही वोस कौन सुइसाइड वह क्यों वह क्यों वह क्यों वह तो मैं नहीं जानता था वहीं जानता था वहीं जानता था उसे अंदर से क्या खा रहा था, पता नहीं क्यों हमें उनकी तकलीफें बहुत छोटी लगती हैं, लेकिर उनके लिए पहाड होती हैं, हर व्यक्ति, उसका व्यक्तित्व, क्यों, कैसे, किसे पता, सिर्फ वही समझते हैं, फिस अचली जा यहाँ, अचली आता, आइयो, यू ज़स्टेश्ट लाष्ट, वह तुमने, मुझे जिस तरह से घेर लिया, मुझे मेरे भाई की अच्छानक याद आगे, तुमारे पापा, उसी ने मुझे ज़स्टेश्ट ने चैस खेंब लिया, उसी ने मुझे यह ज़स् में बड़ा था इसलिए मैंने पहले जॉइन कर लिया हमारी मां को अपने दोनों बेटों को मिल्ट्री में नहीं भेजना था इसलिए उसे जाने नहीं दिया अगर वो अभी तुम्हें देखता तो बहुत खुश होता है युवर बेन वेरी हापई वन मोर गेम नहीं बेटा मुझे चलना चाहिए बहुत हुआ अभी घर जाता हूं आप अलड़ी हाद मैं लास्ट वन पर रोट्स सुनों केस कोई भी हो उसके लिए अपना दिमाग मत खराब करना हम यू टेक केर गुनाइट प्रशान्त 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 को आप जानते हैं क्या कौन प्रशान्त गुपता बिल्डर्स से आपने एक अपार्टमेंट खरीदा है ना हाँ तो प्रशान्त ने वहां सूसाइज किया है क्या मेरे फ्लेट में प्रशान्त ओ येस उसी ने तो मुझे फ्लेट दिलवाय था ये वहां अज़न्त मेरे फ्लेट में पेंट और इंटिरियर का काम भी वही देख रहा था प्रशान्त गुपता बिल्डर्स के लिए काम करता था शायद से प्रशान्त के बारे में कुछ और पता है आपको फ्लेट खरीतना है ऐसा पोस्ट दाला था तब ही वो मेरे टच में आया उसके बाद ही आयव पचेश द फ्लेट ओ ओ ओके थांक यू हलो हलो प्रशान्त की फैमिली से मिला मैडम वो लोग बहुत सीधे वो एक लौता था घर में कमाने वाला लेकिन उनको भी नहीं मालूम वो क्या काम करता था महीने के पहली तारिक को वो पैसे बेज़ देता था प्रशान्त के साथ क्या हुआ उसकी फैमिली को बताया अभी तर नहीं मैडम दस दिन पहली फोन पर उससे बात हुई थी वो लोग उसके दोस्त को मधू नहीं मनी से बात करने वाले थी और उसे भी फोन किया था, पर स्विच ओफ आ रहा था. ठीक है, प्रशान्त के परिवार को बता के उनको बाडी सॉंप दो. ठीक है मैडम. मनी के बारे मैं बता रहे थे ना, उसके बारे मैं भी इंक्वाइरी करो. ओके मैडम. और वो जो पेंटर्स है ना, जो गुप्ता बिल्डर्स के यहां काम करते हैं, उनसे भी इंक्वाइरी करो. ठीक है मैडम. प्रशान्त नाम का कोई आदमी यहां काम नहीं करता. आपकी कोई और ब्रांच है? हमारी कोई ब्रांच नहीं है मैडम. अगर प्रशान्त आपका एंप्लॉई नहीं था, तो आप लोगों ने उसको फ्लैट कैसे बेच दिया? पता नहीं मैडम. मैंने दो मैंने पहले ही ओफी जॉइन किया है. अगर ब्रांच नहीं है. अपने एंप्लॉईज को यह फोटो दिखा कर चेक करवा सकती हैं? एस? एस मैडम. चेक करो. आफिस में पूछो एसे कोई जानता है क्या? ठीक है मैडम. मैडम, मैं इसको जानता हूँ. तुम इसे जानते हो? कहां देखा है? मैडम, परसनली तो नहीं जानता. हाँ, लेकिन इसे ओफिस में जुरू देखा है मैडम. आई यू शूर ये वही है? मैडम, 100% शूर. मुझे बहुत अच्छे से याद है. मैं जब कॉफी लेके जा रहा था, तब ये रेसेप्शन पे था. अपने मूँ से बबल गम निकालके ये सीड के नीचे चिपका रहा था. मुझे गुस्स आया तो मैंने उसे बहुत सुनाय उसके बाद ही उसे वो बबल गम डस्बन में फेका. हमारी रेसेप्शनिस्ट ने हमें ये बताया कि वो हमारे बॉस से मिल आया था. कुछ भी हो मैडम, उसे जो किया वो गलत था. ये बात रेसेप्शनिस्ट को भी पता है. यकीन हो तो आप उसे भी पूछ सकती हैं. में पास नहीं है, मैडम. प्रशान की बॉड़ी डिस्पोस कर दी है, पर मनी के बारे में को इंफरमेशन नहीं मिली. प्रशान के परिवार से मनी की बारे में पूछा था, लेकिन उनका कहना है कि उसे कभी देखा नहीं. पर वो लोग फोन पर बात करते थे. थोड़ा और कुछ न कुछ जरूर मिलेगा. और वो पेंटर्स का क्या हुआ? उनसे पूछताज की? उन्होंने एक ही लेयर पेंट किया था. प्रशान नहीं उन्हें दूसरे दिन आके पेंट करने को कहा था. प्रशान ने जहां सूसाइट किया, उसके फ्लैट ओनर को कॉल किया था. उस कुछ तो गडबढ है. गुपता. ये कुछ बता सकता है. मैं सर से ओफिशियल पर्मिशन लेती हूँ. ठीक है मैडम. सर. बॉर्ड डिस्पोस हो गई? ये सर. सारी फॉर्मालिटीज पूरी हो गई है. तुम जा सकती है. सर मुझे वो गुपता बिलडर्स के मिस्टा गुपता को मिलने की पर्मिशन चाहिए थी. सर. बॉला उससे क्यों मिलना चाहती हो तू? सर प्रशांत उससे मिला था, सर. तो अब मिस्टा गुपता से मिलके थोड़ी क्लारिटी मिल जाएगी, सर. क्या प्रशान सिर्फ पूरे दिन में गुपता से मिला था वो तो बहुत लोगों से मिला होगा फिर तुम उसे से क्यों मिलना चाहती हो सही कहा सर जितना मुझे पता चला है मिस्टर गुपता उस दिन प्रशान से मिले थे सर सो अगर आप मुझे उनसे मिलने की पॉमिशन देंगे तो सारा कन्फूजन दूर हो जाएगा सर देखो यह जो रियल इस्टेट के लोग होते हैं ना बड़े-बड़े पॉलिटीशन्स को जानते हैं अगर कल कुछ हो गया तो सब बरबाद हो जाएगा तुम जा सकती हो कि सब्सक्राइब गुपता का हमें एड्रेस मिल गया है मैं आपको भेजता हूं पॉर्फेक्ट कि क्या काम है मेडम गुपता जी से मिलना था आप कौन है मैं इंद्रा हूं क्राइम ब्रांच से किरन जी इससे बात करके देखो शायद कुछ हाथ लग जाए ठीक है बड़ा आप अंदर जा सकती है ओके और बताओ क्या हाल चल है कि अपया प्रवादा आपके लिए चाह लागा हूं थाइंक्यू कि अपया दुए ना मैं आपके लिए चाहला ना हूं थांक्यू help yourself thank you क्या बात करनी थी आपको आपके employee प्रशांत के बारे में बात करनी थी प्रशांत कौन प्रशांत दो दन पहले आपके अपार्टमेंट में जिसने सूसाइट किया वो प्रशांत उसका नाम प्रशान्थ था, अगर मेरा एंप्लॉई होता, तो मुझे पता चल जाता, I don't think वो मेरा एंप्लॉई था, अगर प्रशान्थ आपका एंप्लॉई नहीं था, तो उसने आपके फ्लैट्स कैसे बेचे, क्या आपके पास उसकी कोई फोटो होगी, यह है वो, यह वाज इंडिपेंडेंट्स ब्रोकर, कमीशन के लिए यह मेरे फ्लैट बिचा करता था, ओफिस बिया था कमीशन लेने के लिए, पर इसने खुदकुशी क्यों की, वो तो उसी को पता था, यह तीन दिन हो गए हैं, यह आवास कोई रो रहा है क्या, वो मेरी पत्नी है, यह मेरे परस्नल माटर है, प्लीज, ओके, आल कॉल यू लेटर, कौन हो तुम, इंद्रा, पुलीस हो, जी हाँ, मैंने नहीं बुलाया, हमारी बेटी की जिंदगी के साथ खेल रहे हो, यू लड़ी, टोन तश मे, टोन तश मे, सुनो, बेट, यू, यू, यू गेट आओ अफ माइ हाउस, मैं जानती हूँ मेरी बेटी को, कैसे बचाना है, यू जिस, बेट आओट, प्लीस, रिल्यास, बेट नहीं हुआ, पॉर हेवन सेख, शी आर दॉटर, और दॉटर, देखो, सुनो, मेरी बास सुनो, सुना नहीं, बेट आओट, किरन, मैडम, सर को आने को बोलो, ठीक है मैडम, और कहना, यूनिफॉर्म पहन के ना आए, ठीक है मैडम, मेरी बेटी किट्नेप हो गई है, पांस दिन हो गए, क्या हुआ, कोई खास बात है क्या, अभी तक पता नहीं सा, सर, आपके साथ इतनी बड़ी बात हो गई, आपने पुलिस कंपलेंट क्यों नहीं की, पांच दिन पहले, हमें एक फोन कॉल आया था, फोन करने वाले ने बताया, कि हमारी बेटी को किट्नेप कर लिया है, और फिर कॉल कट कर दिया, मेरी समझ में नहीं आया कि मैं क्या करूं, मैंने हस्बन को फोन करने के लिए फोन उठाया, तब ही मुझे दूसरा कॉल आया, उसने कहा उसे पैसे चाहिए, लेकिन कब, कहां, कितने चाहिए, ये नहीं बताया, पुलिस को मत बताना ऐसी धमकी दी, और उसके बाद, दो दिनों तक उसने कोई कॉल नहीं किया, तीसरे दिन फोन करके पूछा, पुलिस को अन्फॉर्म किया गया, मैंने कहा नहीं, और फिर, कल उसका फोन आया, उसने पैसे मांगे, कब, कहां और कितने चाहिए, वो बाद में बताएगा, ये बोलकर, उसने कॉल कट कर दिया, पहले दिन जब कॉल किया था तब, किसी लड़की के रोने की आवाज आ रही थी, मैं अच्छे से सुन पा रही थी, अब आप भी बताईए, अगर आप मेरी जगा होते, तो पुलिस को बताते क्या, आखेर उसे पैसा ही तो चाहिए, कितने भी मांग ले, यह मेरी बेटी की जिन्दगी से ज्यादा थोड़ी है, हम समझ सकते हैं सो, आप चिंता मत कीजिए, हम आपके साथ हैं, हम संभाल लेंगे, नो, नो, यह सही नहीं लग रहा, पहले मेरी बेटी वापेस आ जाए, पुलिस को नहीं बताना ऐसा कहा था उन्होंने, इसलिए मैंने सारे नोकरों को छुट्टी पर भेज़ दिया, ऐसे मुश्किल समय में किसी भी भरोसा नहीं कर सकता, सर, जब तक आपकी बेटी नहीं आती, वी विल नौट टेक एनी आक्शन, हम आपके साथ हैं, हर तरह से हम आपकी मदद करेंगे सर, मैडम, तेलेकॉम डिपार्टमेंट से कोई चाहिए था ना, यही है, इनका नाम डाइमंड है, मैडम, फर्स्ट ताइम कॉल किया था, और ट्वेंटी फर्स्ट, इट वर बैंगलोर नंबर, उसके बाद ट्वेंटी सेकेंड को किड्नेपर ने और कोई कॉल नहीं किया था, 23rd and 24th, देर वर टू मोर कॉल्स, एक मुमबई से था और दूसरा दिली से, तब प्रॉब्लेम इस, बोथ इस नंबर्स आर है, और रीजन इस दाट, दोनों नंबर का कॉल डियूरेशन, दो मिनिट से ज्यादा का नहीं था, और वो दो बैंगलोर नंबर्स, नंबर के ओनर्स को मैंने कस्टडी में लिया, मैं उन्हें लेकर आता हूँ, किसने हैक किया है, पदा चल सकता है क्या, साइबर क्राइम डिपार्टमेंट का काम है मैडम, हम कुछ नहीं कर सकते, कॉल रिकॉर्ट्स मिल सकते हैं क्या, मिल सकते है मैडम, बट इट इस गॉइं टो टेक टो डेज, उसके लिए मुझे कमिशनर ओफिस से पर्मिशन लेनी पड़ेगी, उसके बाद में जितना जल्दी होगा, आपको दे दूँगा, अगर अभी और कोई कॉल आया तो, लोकेशन ट्रेस कर सकते हैं, ट्रेस कर सकते है मैडम, बट एक्यूरेट लोकेशन पता नहीं चलेगी, मैडम, इन लोगों के नंबर से कॉल आया था, कॉल वाले दिन ही इनका फोन चोरी हो गया था, सिम कार ब्लॉक करके इन्होंने कंप्लेंट दर्ज की थी, कंप्लेंट कॉपी देने के बाद जा सकते हैं, ओके मैम, एनिवे, उनकी बेटी एश्वर्या का नंबर ट्रेस करो, उसके बाद उसके भी कॉल रिकॉर्ट निकालो, शूर, कुछ भी सस्पीशियस हो तो मुझे बताना, या मैम, हलो, पून आया था, दो करोड मांग रहा था, उसने कहा कि, पैसे त्याह रखना, तो आपने दो करोड रुपे अरेंज कर लिए, तुम कॉल ट्रेस करो, शूर, वाइफाई का पासवर्ड क्या है, टीवी के पास ही राउटर है, ओके, और राउटर के पीछे स्टिकर है, अपनी बेटी से आपने बात की क्या, नहीं, मैरम, अब कॉल आए तो बोलना दो करोड दे दूँगी, लेकिन एक बार बेटी से बात करवाओ, ऐसी रिक्वेस्ट करना हो क्या है, हलो, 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 गल सुबा नौ बजे, तैया रहना, फोन करूँगा, एक मिनिट सुनो, सारे पैसे रेडी है, नौ बजे हम भी रेडी रहेंगे, लेकिन प्लीज, मिलने से पहले, मुझे एक बार मेरी बेटी से बात करवादो, पहला कॉल चेन्ने से था, दूसरा चंदी गड़ से था, अब बार मेरी बेटी का किनाप हुआ है, बार कॉद बेटी का किनाप हुआ है, प्लीज, इस केस में हमें, बहुत केरफुल रहना होगा सर, आपकी वाइफ को वहाँ भेजना ठीक नहीं होगा सर, सर, कल आपकी वाइफ को वहाँ अकेले भेजना सही नहीं होगा सर, वो भी इस कंडीशन में तो बिल्कुल नहीं, उनकी जान को खत्रा हो सकता है, तुम कहना कह चाती हूँ, हलो तैयार हो जाओ हां ओके हलो मेरे दिएगे डियरेक्शन को फॉलो करो हर दो मिरें फोन कर जाएगा अम स्ट्रेइट आप 75 live ! कार्ण स्टॉप कर ओ पैसे लेगे गारी नीच उत्रो दृट फॉर अब कर लेना आपके अभी जो अटो आ रहे है उसके रुखो सीधा चर्ट स्ट्रीट पर पहुचा कहाँ जाना है? बहाया चर्ट स्रेट चलोगे वहाँ आटो नहीं जयाती, मैं नहीं जा पाँगा नहीं आएगा बुलाना उसे बुलो दो हाजार दूगी दो हजार रुपए दूगी क्या कहाँ, दो हजार? सिर्फ चौक तक छोड़ूंगा, बैट जाए मैडम यहीं उद्रो तुम्हारे पीछे पुरानी 800 मारोती खड़ी है, वाइट कलर CND 6782 उसमें बैट जाओ यह गाड़ी तुम्हें चलानी होगी यह गाड़ी तुम्हें चलानी होगी यह क्या हो रहा है, वेपर लेकर आई हो नहीं तो मैं सिर्फ कैश लेकर आई हो टोन्ट एक्समार्ट सारे बैसे निकाल लो, बैग भी छोड़ो तुम्हारा फोन भी छोड़ दो, गैट इंट इंट तुका कार स्टार्ट करो कार स्टार्ट नहीं हो रहे गया पुरा नीकार है मैडम टाइम लगेगा स्टार्ट होने में पर हो जाएगी प्रिवर्स लेके सीधा रास्ता पकड़ो अब ध्यान दो, आगे से राइट लेना है किटने भुई लड़की के साथ पताए क्या होता है रेप होता है सिर्फ एक ही नहीं करता बहुत सारे करते हैं कोई संकी अगर मिल गया ना तो वो जिन्दा ही आंतड़िया निकाल लेता है सो प्रूटल ये सब शायद तेरे साथ भी हो सता है हाँ, लेकिन मैं वैसा नहीं हूँ तो अकेली है फिर भी तेरे साथ कुछ नहीं करेंगे ये रोवा है क्योंकि तुम बहुत होश्यार हो और मुझे होश्यार लड़किया पसंद है तेरे लिए एक खास तोफा है तेरे साथ करेंगे तेरे साथ करेंगे सेंट तेरे स्पैस कर दो कर दो मेरी बेटी कहा है तुमने कहा था पैसे मिलते ही दिखाओगे मुझे उसके लिए तो बेटी की मां को आना चाहिए था जरा गाड़ी को धक्का मारो तो कर दो कर दो कर दो झाल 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 कर दो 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 कि एक दिए यह चाल रहा है यह चाल रहा है यह चाल रहा है। मेचल दो मेचल दो मेरी बेटी आश्वरिया ज्यादा बात नहीं करती बश्ये वेरी टेलेंटेड यह सब उसने बनाया है मेरी बनाया है अप्पार्ग लुटनिजर सब्सक्राइब एंदा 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 है सर अब हम क्या करें सर आप ही बताईए ना हम क्या करें तुम भी ना मुझे केस दो मुझे केस दो बोलती रहती थी ना अब देखो क्या हाल हो गया है ऐसे किड्नैप केस तो दो दिन में रफादाफा हो जाते पैसे दिये एक दिन पूरा हो गया है लेकिन अभी तक कोई ख़वर नहीं मिली उसे हम बचा सकते थे लेकिन तुम्हारी होश्यारी की वज़ा से सब कुछ हांस से निकल गया बट सर तो हम ज़रा चुप रहा हो बेटी की माँ जाती तो शायद बेटी को देख सकती थी। तुम्हें डिसमिस करने का मन कर रहा है उस दिन तुम क्या क्या रही थी रिपोर्ट्स ही तो लिखनी होती हैं जल्दी आकर क्या करूँगी तुम पुलिस टिशन ही मत आओ रिपोर्ट्स को घर ले जाओ और वहां अच्छे से बैटके पढ़ती रहना निकलो साथ इंद्रा ये क्या? इतनी जल्दी घर क्यों आ गई तुम? काम नहीं है क्या? देखो मुझे पता है कि तुम्हें कोई बात खाए जा रही है लेकिन यहां बैठे रहने से भी कुछ नहीं होने वाला वाट्स नेक्स्ट? उस पर जान दो लाइफ हास टू गो आन जीया रपिंद्रा वैसे एक बात बताऊं मुझे एक नया टेलर मिल गया है मुझे जानाई होगा लॉक कर देना ठीक है? मैं चलती हूँ मैं प्रशांद की पोस्स मॉंटम रिपोर्ट आ गई है इसस्यूसाइड रिपोर्ट स्टेशन पहुचा दी गई है हेलो किरन बोलिए मैडम ये प्रशांद के दोस्त मनी के बारे में कुछ पता चला? नहीं मैडम और भाई क्या वोली चमेली? ये पहले मनागी फिर शुरू हो गई ना सच मैं? मनी को जानते हो क्या? जानता हूँ उसे लास्ट कब देखता हूँ जैसे ही जैब से निकालूँगा तो कोई भी बता देगा मनी कहा है किसी मनी को जानती हो क्या? मैं किसी को नहीं जानती हूँ हाँ गिटा रूम में आ रही हूँ भाईया मनी नाम के आदमी को जानते हो क्या? मनी नहीं मैडम मैं नहीं जानता चाचा मनी नाम के किसी को जानते हो गया मनी मेरा पोता है आपका पोता हाँ चाउच अ Absolutely वह कहां मिलेगा अभी तो वह स्कूल गया है स्कूल में हां किसलिए वह पढ़ने के लिए जाता है मेटम लेकिन पढ़ाई छोड़ कर सब कुछ करता है उमर क्या होगी मनी की वह हाँ नौ साल का हो गया गोड़े की तरह बढ़ गया लेकिन दिमाग गदे जैसा है करता है एक और कॉफी दीजे प्लीज ओके मैडम कोई इसे छोड़ गया है कोई धूनने आये तो लोटा देना कहा गई थी इतनी राध को सो ही क्या कि ए रुखज़ा न कहा जा रही है भाईया पूरी रात घर नहीं लोटी यह लड़की मुझे कुछ बताती भी नहीं है और सोती भी नहीं है मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं भाइया मैं उससे बात करता हूं यू लुक लाइक हेल आया में हेल लेट्स प्लेए गेम अफ चेस कम आण इंद्रा इंद्रा क्या सोच रही हो मुझे नहीं बता तेल में बाउटिट एक लड़की किड्नाप हो गई है और मैंने उसे बचाने की बहुत कोशिश की बट आय मेस्ट अप शी इस जस्ट टॉइंटी थी साम तुम्हें पता है ना पढ़ा होगा किड्नैप हुई लड़कियों के साथ क्या होता है मुझे उसे बचाने का एक मौका मिला था पर मुझे नहीं पता मैं क्या करूँ अब यू थिंग दा यू शुद टेक रिस्पॉंसिबिलिटी फो इट आई डोंट तेंग आई नौ क्या यही वजा है कि तुम रात को सो नहीं पा रही हो इंद्रा पर्सनल प्रफेशनल लाइफ एक समान नहीं होती है यू नीड तो फाइंड बैलन्स यह बैलन्स नहीं होगा तो जिन्दे की जीना बहुत मुश्किल है चेक मेट इट वसी देगा यह गेम को जीतने के लिए तुम स्ट्राटीजी यूस करती हो ना इस केस को सॉल्व करने के लिए भी यह स्ट्राटीजी यूस करो ताओ जी यह खेल मैं आपके साथ खेल रही हूँ आपके खेलने से पहले ही आगे की दो चाले जानती हूँ मैं पर यह केस ऐसा नहीं है मेरे सामने कौन खड़ा है वो कौन है यह स्ट्रेजी मैं कैसे यूस करूँ पता है चेस में राउंड रॉबिन नाम का खेल है उसमें एक अकेला प्लेयर छे लोग छे अजन्यूबियों के साथ यह खेल खेलता है जिरन उसलिए नस एमाजन एकाelf गिए गर्प्लेयर जिननीग वोक रॉपनलन से करश्रेवें पता है रॉन रॉबिन गेम को बहुत से जी गर्पनलन से इंविसेант एदिए यू रॉबिन stopped अबजरें एपन ऍरौबिन पत्षण भाटे लगार बाटे कर दो。 कर दोँ जहता है। है कि अगने प्रेग उड़ी वागड़े सुपका और दो पर्गाने मुशनामी का दिल्माटे कर दोगा है, तो प्रेगे एम गड़ीं इना मुशना है, तो प्रूमागे कि ऑना दो आगा है। इंद्रा क्या पढ़ रही है बिटा ड्राइगन है नहीं तो ड्राइगन नहीं है मा वृत्रा नाम का असुर है लेकिन मुझे तो ये ड्राइगन जैसा ही दिख रहा है ड्राइगन की परिकल्पना का ये मूलन्श हो सकता है ये देखो मूँ से आग उगल रहा है ये जहां भी जाता है वहां अकाल और भुकमरी चा जाती है है मैं रात को वो बुक रख कर गई थी ना जो टेबल पर मिली थी मुझे वो है क्या हां यहां है आईए मेरे साथ मुझे रात का CCTV फुटेज मिल सकता है आप कौन है कोई और अंगल है क्या नए मैडम यही एक वुटेज है हेलो बोलो डायमंड हाँ मैडम रांसम कॉल रेकॉर्डिंग भीजी है मेल किया है प्लीस चेक कर लेना ओके थैंक्यू हलो तुमारी बेटी मेरे पास है वाट कल सुभा नौ बजे पैसो के साथ तैया रहना मैं दुबारा कॉल करूंगा रिकॉर्डिंग्स अच्छे से सुनी ना डिफ्रेंस पता चला दोनों आवाजे अलग हैं हाँ तो आपने ये बात पहले क्यों नहीं बताई कि वो दो आदमी थे क्या फर्क पड़ता है फोन तो उसी ने किया होगा ना जिसने किड्नैप किया है नहीं मेडम मुझे ऐसा नहीं लगता दो लोगों ने कॉल किया था मैम उसमें से पहले वाले ने जो पहला कॉल किया वो बैंगलॉर से चोरी के फोन से किया था मेडम आपने रिकॉर्डिंग सुनी ना वो हकला रहा था एंड़ फोन हैक करके कॉल कर रहा था आपने अपने पैसे इस दूसरे आदमी को दिये हैं, हाँ, एक गैंग में दो आदमी हो सकते हैं, इसमें क्या है, एक ही गैंग का एक आदमी चोरी के फोन से फोन करता है, और दूसरा है करके करता है, यह इसलिए, ताकि हम कनफ्यूज हो जाएं, कनफ्यूज कर रहा है, नहीं सर, लगता है दो अलग-अलग लोग हैं कि नैपिंग के बारे में उसे पता होगा सर अगर तुम्हारी बात नहीं सुनती तो मैं अपनी बेटी को देख पाती अगर तुम्हारी बात सुनी तो मैं अपनी बेटी को कभी नहीं देख पाऊंगी चली जाओ अहां तो ये रिकॉर्डिंग तुम्हें कहां से मिली ओ ये टेलीकॉम वाले का काम है न लगता है उसे भी सस्पेंट करना पड़ेगा सर प्लीज सर अच्छा वो फाइल्स का क्या हुआ रिपोर्ट्स बनाई क्या जो काम दिया है पहले उसे पूरा करो उसके बाद जाकर करम जन जासूद बना देखो आज रात तक वो हाउस रॉवरी केस की फाइल पूरी हो जानी चाहिए चलो अब जाओ काम पूरा करो मैड़प कॉफी लाइए प्लीज ओके हेलो मैड़म इंस्पेक्टर हाउस रॉबरी केस की रिपोर्ट बन गई है क्या वही कर रही हूँ थोड़ी देर में भेजवाती हूँ क्या वही हूँ तुम लोगों ने क्या किया सर हमने घर में चोरी की थी तेरे साथ कितने लोग थे मैं और मेरे तीन साथी थे सर नाम बता उनका सर वेनू, मदू और डेविड थे सर कैसे की चोरी सर मैंने बताया ना सर एक आपमी हमको फोन करता था सर वो बताता था सर कि किस वक्त कौन घर में आता है और कौन घर से बाहर जाता है किस घर में हम चोरी कर सकते हैं वो हमको बताता था सर उसके बाद हम जाके चोरी करते थे यहीं कि का हई है cups शब्ख करता थदा था सार पता ने सर हर बार वहικά ने नंबर से फोन करताथा सब इसको फाइदा होता हमने अपने नाम पे एकांट खोल के एटियम उसको दियाता सार इसका हिस्सा जो भी होता था खाते में डालते थे वहर रोस अलग नंबर से कॉ और आदम हमको कैसे पता चलेगा सर हमको तो यह भी नहीं मालूम कि वह कौन से शेहर में रहता है आज जोड़ता हूं सर मुझे जाने दीजिए हेलो डायमंड यह आट घरों के इंटरनेट बिल एर्वाइस के हैं उनके मोबाइल नंबर किस नेटवर्क के हैं चेक कर सकते हो क्या नंबर बताइए मैडम 9486683189 09443656997 यह दुनों नंबर एर्वाइस के है मैडम मिसिस गुपता का भी फोन एर्वाइस है ना जी मैडम इसलिए तो मुझे एर्वाइस वोलों ने भेजा है और उनका इंटरनेट कनेक्शन वो भी एर्वाइस का है मैडम मतलब इन आट खरों का बिल जो है जहां पर चोरी होई थी यह सभी एक ही कंपनी के नेट यूजर्स थे और वो जो नेटवर्क यूज करते हैं व ऋके तो अभी मैं जो कहने जा रही हूँ वो सही भी हो सकता है और नहीं भी मुझे लगता है यूजर्स के ही किसी एंपल Biemand सारे फों हैक करके सब चाहरे कि अंदर होगे यह सब जानने के बाद यह वो घरों में चोरी करता था और हो सकता ह्या चोरी करने के लिए मिस्स गुपता का फोन नंबर है किया होगा और इस चीज़ को जानने के बाद वो सिच्वेशन का फाइदा उठा रहा है उनकी बेटी को असल किड्नैप करने वाले ने फोन क्यों नहीं किया मेबी ये काम किसी एक ही गयांका हो मैडम ये मिस्टा गुपता और मेबी दे सर्विस एंजीनियर्स एनिफिंग एट आल नहीं मैम अभी पॉसिबल नहीं है कल पता करता हूँ अभी क्यों नहीं जा सकते मैडम इस वक्त कॉल सेंटर ही ओपन होंगे वहां कोई इंफोर्मेशन नहीं मिलेगी कल आफिस जाने के बाद ही मैं कुछ बता सकता छोगुँ ओके कि अधियां साइन कर तेरे कपड़े देता हूं ध्यान से सुन अभी चुपचाब अपने गाव चला जा नहीं तो सारे पेंडिंग केसेज तुछ पर थोपके लंबे टायम के लिए अंदर करा दूँगा देखना ये कभी भी नहीं सुदरने वाला कि अधियां के लिए उन्याज के लाव जाचाब राव झाव वट्रॉगा ठाव झावाई जाज टो पर दो रवेंग के लड़ेंग। बढ़े बन्मरा कर दिए खिरो तेझे सबस्कार के लिए प्राइ़ यावें अजय को दोत वक्राइ़ है हाँ मा, आत्य वक्त ताधा लीटर दूद लेकर आना बेटा, हाँ ले आऊंगी, पर हमने एक करोर पहले ही दे दिये हैं, तुमने कहा था तुम मेरी बेटी को दिखाओगे, लेकिन उने नहीं दिखाए, एक करोण, मैंने का मांगे, पंद्रा लाग दोगी, तो तेरी बेटी वापस करूँगा, कौन है, अरे बताओ दोगी, दे दोगी, ये पताओ कि हम पैसे लेकर कहा है, दो गंटे में, मैंजिस्टिक बस्टॉप पर पैसे लेके पहुझो, लेकिन प्लीज, सिर्फ एक बार, मेरी बेटी से मेरी बात करवादो, बोलो डायमंड, उनको दूसरा रैंसम कॉल आया है, रेकॉर्डिंग भेज रहा हूँ, छेक कर लीजे, पंद्रा लाग दो, और अपनी बेटी को ले जा, ये तो फर्स्ट कॉलर की वोइस लग रही है, जी मैडम, कौन से एरिया से किया था, वन सेकंड, चेक कर रहा हूँ, मैम, न्यूटाउन, मैडम, मैंने बोला था न, कॉल करने वाले दोनों अलग है, हाँ, तुम मुझे वो डीटेल्स भिजवा सकते हो, क्या, ओके मैडम, हलो, तेरी बेटी, यह, यही मेरे पास है, उस ते कई, कई दिनों से कुछ खाया ली है, उस में बात करने की ताकत नहीं है, मड़ जाएगी, ले, बात कर ले, बात कर, बात कर, हलो, आशु, आशु, बात करो, आशु, प्लीज, बात करो, आशु, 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 प्लीज, बात करो, आशु, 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 हलो, हलो, आशु, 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 पापा है, हलो, वो बोला था न, वो बात करने की हालत में नहीं है, पैसे दो, और उसे लेकर जाओ, ओके ओके, हम आप पैसे लेकर आता हूँ, ओके, हालो मैडम, फिर से फोन आया था, उसी एरिया से, लड़की उसके साथ ही है, ऐसा बोल रहा था, मैं जा की देखती हूँ, मनी नाम का कोई जेल में था क्या, बता नहीं मैडम, देखना पड़ेगा, ये मोबाइल चुराने वाले, पॉकेट मार, पैजी थीव्स, उनके रिकॉर्ड्स मिल सकते हैं, हाँ मैं देखता हूँ, ओ, कुंटा, असली नाम मनी है, कुंटा कुंटा बोलते बोलते हम, उसका असली नाम भूल ही गए मैडम, इसे तो थोड़ी देर पहले ही रिलीज किया है, ये रहा रजिस्टर, सर, उस दिन बार के बाहर तुम ने ही लफ्रा किया था ना, कुंटा को देखा है क्या, वो वहाँ गया है, कुंटा को दो हैं, एक याम मनी है। कुंटा है, एक बाहरा थाम उन्हुआ है, कि वहाँ बोलते हैं, कि अरूरा को देखा है, वहाँ आचिए... हुआ परेंग, एक परेंग, एक आपेंग, काखी यहां से कोई लंगड़ाते हुए भगा है क्या हाँ उधर गया है काखी लंगड़ाते है क्या है यहाँ सिर्टा है हुआ़ा स्क्याव हुआ़ा हुआ़ा सुaking हुआ़ा हुआ़ कर दो कर दो कर दो कर दो करेक्दा... लड़की कहा है क्या किया लड़की के साथ दो साल पहले मुझे माउट कर से रोगया था बीड़ी बहुत पीता था इसलिए पीना छोड़ दिया लेकिन अब बिना बीड़ी के ठीक से बात नहीं कर पासा लड़की के साथ तुने क्या किया मैं मैंने कुछ नहीं किया मैं जब यहां से गया था तब वो यहीं थी इधर ही बांद के गया था उसमें तो चलने के भी शक्ति नहीं थी किड्नैप्रिंग में कितने लोग शामिल थे कैसे किया मुझे नहीं पता कैसे किया मेरे दोस्त प्रशान ने किया था मैं तो सुर्फ ध्यान दे दे उस तो बोला था इसको छोड़ने पर पंद्रा लाक रुपए मुझे मिलेंगे इसलिए इसलिए बार में प्रशान को पहचानने से मना क्यों किया प्रशान ने सूसाइट क्यों किया पता नहीं उसकी मौत के बारे में उसके घर वालों सो पता सला था वो वो लड़की यहीं पर थी मुझे तो पंद्रा लाक में लेवाले थे इसलिए वो फोन किया था वो मान भी गए थे तुमने आज कॉल किया इतने दिन से कौन फोन कर रहा था मुझे नहीं पता जुर्म किसी और ने किया सजा मुझे दे दी गई आज ही निकला हूँ सोचा लड़की को छोड़ देता हूँ और उसके घर वालों सब पैसे लेके उसे भेज़ दूँ बांद के क्या था आपने खुदी देखा मैडम दर्बाजा खोला हूँ था किरन मनी मिल गया है उसने बोला की लड़की उसके पास थी लेकिन अब नहीं है मनी के घर पर खून के निशान भी है उसे चेक करवाओ फोरेंसिक को इनफॉर्म करो ये सब सर को भी बता दो मैं लोकेशन भेज रही हूँ तो मा जाओ मैडम मैंने चेक किया ये आट घरों में और गुपता जी के घर में वाइफाई इंस्टॉल करने वाला एक ही आदमी है और वही आदमी कस्टमर केर में भी काम करता है एक हफ़ते पहले ही उसने कमपनी छोड़ी है मैडम यही घर है पड़ोस में पूछा तो पता चला वो लोग कई भार गये हैं इस सारे ड्रामा का डिरेक्टर यही है आपको पता है इस लड़की को मेरे दोस्त प्रुशान नहीं किड्नाप किया था लेकिन उसे किसने करने को बोला था पता है क्या किसने उसके बाप ने इसके बार में मैंने उस लड़की को सुबही बता दिया था पता है क्यों वो लड़की पापा आएंगे बार बार बोल रही थी मुझसे रहा नहीं गया इसलिए सच-सच बोल दिया उसने ऐसा क्यों किया मुझे नहीं पता मैडम मुझे नहीं पता मेरे अपार्टमेंट में ही प्रशादने सुईसाइट किया इस बिल्डिंग के 80% फ्लैट अभी तक खाली कोई खरीदी नहीं रहा था मेरे हाथ से पैसे पानी की तरब बह रहे हैं लेकिन मेरे पास एक बड़ी लैंड है मैं उसको भेजके इन अपार्टमेंट से हुए लॉस को कमपेंसेट करना चाहता था दो साल पहले गवर्मेंट एक स्कीम लेकर आई सारे सुखे हुए तालाब को रीजुविनेट करने का एलान किया जब लोगों को पता चला कि मेरी लैंड भी सुखा तालाब था कोई उसे खरीदने के लिए तयार नहीं था इसलिए मैंने खोदे उस जमीन पर बिल्डिंग बनाने का फैसला किया आई हाड इन्विस्टर्स लेकिन इस एरिया के मिले ने बीमसी के अधिकारियों ने मुझे पर्मिशन नहीं दी बहुत कोशिश की पर्मिशन के लिए पचास परसंट प्रोजेक्ट की मांग कमिशन के तौर पर की गई मुझसे कहां से देता मैं अपने पॉलिटिकल इंफ्लिवेंस भी यूज किये बट नथिंग वग्ट फिर मैंने सुचा अगर मैं ही अमले बन गया तो अगर मैं ही अमले बन गया तो I'll have the power I wanted to float an independent party लेकिन जनता को मैं कौन हो ये पता नहीं मेरी कंपनी का नाम जानते है गुपता बिल्डर्स मुझे नहीं जानते मेरे चेहरे को नहीं जानते मैंने बहुत से charity programs social service बच्चों को books देना ये सब किया मैंने लेकिन जनता को मुझसे सहानभूती नहीं हुई जरा भी नहीं पेचाना To win I have to be the sensation आने वाले दो दिनों में इसके बाद ही मेरी बेटी आईशू Welcome back to me और जब वो वापस आएगी तब सब पूछेंगे कि किस ने किया था तो कहीं पर भी मेरा नाम नहीं आना चाहिए तुम सरेंडर करोगे इलजाम अपने सर लोगे अगर कोई पूछे तो बोल देना कि इस एरिया के MLA शिवकुमार ने ऐसा करने को कहा था इसलिक किया समझे सर आप मुझे दोका तो नहीं दोगे ना अगर मुझे जेल हुई तो आप मुझे बाहर निकालोगे ना मैं आपको अच्छे से चांदता हूँ सर ज़रा सोच के देखो मेरा फोटो हर अकबार में होगा मैं गुनेगार बन जाऊँगा और इतना ही नहीं मेरे माबाप को लोग गलत नजर से देखेंगे इस गुना में उनकी क्या गलती सर अगर मैं MLA पर किट डैप करने का इल्जाम लगाऊँगा तो वो मुझे छोड़ेगा क्या सर ऐसे हर रोज डर डर के जीने से तो अच्छा है मैं अपनी जान ही ले लो इसलिए मैं अपनी जान दे रहा हूँ अब आप अपनी बेटी को खुद ही ढूण ले ना सर हाँ मैडम ब्लड सैंपल चेक किया है यह एश्वरिया के ब्लड गुरूप से मैच कर रहा है टी एन ने रिपोर्ट्स आने में थोड़ा टाइम लगेगा मैडम पर इंस्पेक्टर को खबर मिल गई है वो गुपता के घर जा रहे है जा रहे हैं वो जगह मिल गई लेकिन वो नहीं सिर्फ उसका होन मिला है बस कुछ पैसे और थोड़े नाम के लिए आपने अपनी ही बेटी को आप सच में बहुत गिरे हुए आदमी है मैडम मैडम यह वह आदमी है मुझे तो डाउट है यह तो एक्दम सीधा दिख रहा है मुझे नहीं लगता है इसके पास एक करोड मिलेंगा यहां सि यह हुए आकलो आए आए यह ऐए आए, आव्यए अवर आए चाहिए बीजर है कॉच्व एए रोड़े रही आए सॉरी, ये सब नेरी बेटी का काम है, अभी समेट लेता हूं, जस्ट आफ्ट आफ्टाफ क्यूरियोसिटी पूछ रहा हूं, आपको कैसे पता चला, लेट में गेस, एरवोईज, आंट घरों की चोरी, इन सब घरों का सर्वीस इंजिनेर में ही था, पुलिस भी इतना अग लगा सकती है, पता नहीं था, नॉट बैड, जाने दीजे, बताइए, क्या लेंगे आप, कॉफी, टी, ओके, टी, बाइदो वे, आइमेक ग्रेट टी, आजकल पैसे बनाना मुश्किल नहीं है, इनसान को सिर्फ आउट अफ बॉक्स सोचना पड़ता है, इस वेरी पैसो के बीना एक आदमी की जिंदगी कितनी असाहयक होती है, पता है क्या, इसलिए मैंने डिसाइड किया, मैं छीन के जिऊंगा, लेकिन मैंने चोरी की भी तो किसके घर की, वो सब के सब जहरीले नाग है, जब भी सांस लेते थे सूखा पड़ जाता है, पता है उनमें से हर एक आदमी वृत्रासूर है, आपको शायद दिखाई न दे, पर मेरी नजर से देखोगे, तभी समझ में आएगा, ड्रैगन नहीं है मा, वृत्रा नाम का असूर है, वो मैं था, मगर वो तो राक्षस है, पैसे और नाम के लिए अपने ही बेटी को अग्वा करने वाले क अगर मैंने लूट लिया, तो क्या भूरा किया मैडम? पर ये सब करके किसका फायदा हुआ है? जब आप मेरा बाहर वेट कर रही थी न, वहाँ एक डिलिवरी बॉय भी था, शायद आपने देखा होगा, सेवन्थ क्रोस बिल्डर के घर में रॉबरी से, उस डिलिवरी भराई हुई, वो भी बिना टेंशन के, मुझे अपनी बीबी के गिर्वी जेवर छोड़वाने थे, नहीं करवा पाया, अगर वापस लिया था, तो खुश हो जाती, लेकिन पूछती के पैसे कहां से आए, तो क्या जवाब देता मैं? I am sure, she would not be happy to know where this money came from. वो नहीं है. मैंने अब से पहले कहा था ना माडम? तुम जाओ, मैं टैक्सि करके आजाओंगे. ओके माडम. माम, बजपन से ही मैं हमेशा कुछ नया सीखना चाहती थी, राइम कीसिस को design करना चाहती थी, क्रिमिनल्स को पकड़ना चाहती थी, बस यही करना चाहती थी और इस सपने को पूरा करने के लिए मैं क्राइम ब्रांच में आई है बट आई डोंट नो मां आपी अनिकों मैं जो कुछ कर रही हो यह वो नहीं है लेकिन एक बास सीखी है केसिस को सॉल्व करने के लिए क्रिमिनल्स को पकड़ने के लिए आई डोंट हाव ट कर दो आई डोंट है कुछ उल्टा सिधा मत सोचो मुझे तो पता भी नहीं ये लड़की कौन है जब सबके फोन हैक कर रहा था तभी मैंने इसकी मम्मी का फोन हैक किया तब मुझे पता चला ये लड़की किड्नैप हो गई है तक से मुझे एक आइडिया आया पैसे बनाने का रास्ता मिला वो तुम थी जिसने मुझे एक करोड दिये तुम्हारे लिए तुम्हें एक अपराधी जैसा लेकिन मैडम मेरी भी एक अंतर आत्मा है इस लड़की की मुझे चिंता होने लगी जैसे तुम इस लड़की की तलाश में भटक रही थी वैसे ही मैं भी इसे ढूंड रहा था I just turned out to be a little smarter than you तुम्हारे वहाँ पहुचने से दो घंडे पहले ही मैं वहाँ पहुच गया मैं डैड से बहुत क्लोस थी और मेरी मॉम मैंने बहुत कम टाइम बिताया उनके साथ डैड ने कभी भी मुझे किसी बात के लिए मना नहीं किया और मैं भी कभी भी उनके खिलाफ नहीं गई In fact, हमारे बिजनस में help करने के लिए मैंने फॉरण जाके डिग्री ली मुझे लगा मेरे पापा परफेक्ट है He was my idea जूट, सब जूट था मेरी पूरी जिन्दगी जूट थी जब दिल पे गहरी चोट लगती है तो कभी भरी नहीं जा सकती बिल्कुल इंपॉसिबल है मुझे इसके साथ जीना होगा अब मुझे खुद को डोनना होगा अपनी जिन्दगी को अपने हिसाब से जीना है I want to pursue what I love ये रहे पैसे और ये रहा मैं अपने स्वार्थ के लिए ये सब करके अब अपने आपको अच्छा बता रहे हो तुम्हें जरा भी नहीं लगा कि तुमने जो किया है वो गलत है क्या सही क्या गलत स्वार्थ मनुश्य के स्वभाव में है जब एक माँ अपने बच्चे को दूद पिलाती है ना तब वो अपने बच्चे को मुस्कुराते देखने का स्वार्थ रखती है ऐसा कुछ नहीं जिसमें स्वार्थ नहीं लेकिन लोग अलग होते हैं किसी के स्वार्थ से किसी का भला होता है किसी के स्वार्थ से किसी का नाश होता है लेकिन अगर मेरे स्वार्थ से किसी का भला होता है तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ बीना मतलब कि गिल्टी फील करना मेरा सोभाव नहीं मैंने वही किया जो मुझे सही लगा जो आपको सही लगे आप कीजिये तुम्हें गिल्टी फील नहीं हो रहा है तुम कसूर बार हो तुम्हें नहीं लगता ना तुफिर इतनी सफाई क्यों दे रहे हो तुम तुम अच्छे से जानते हो क्या सही है और क्या गलत मैं तुम्हें जजनी कर रही हूँ तुम्हें पता है एक कहवत है कर्मा इसा इस बूमरेंग गुड़ लग तुमने गुपता के साथ क्या किया, वो पागल हो रहा है, मैंने उससे कोई पैसे नहीं लिये, वो बात करने की इस्तती में नहीं है, ये सिर्फ आपके रिफ्टरेंस के लिए सर्फ, एक कॉपी कमिश्णर आफिस में भेज दी है, क्या है ये, तुम्हारा दिमाग खराब है क्या, एक केस हैंडल नहीं कर पाई, बस इसलिए रिजाइन कर रही हो, ये क्या बच्चों की जैसी हरकत कर रही हो, डिपार्टमेंट में नौकरी पता है कितने मुश्कल से मिलती है, लोग हाथ में आए औसर को पकड़ कर रखते हैं औरे तुमो की झाल, आए ऑपता है कितने मुश्के एर बच्चों की अपता हैं झाल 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 झाल